Uttarakhand सरकार एक टीम बनाकर के जल्द ही ग्लेशियरों के पास भेजेगी। ग्लेशियर लगातार पिघल रहे थे। इस खबर को एबीपी लाइव ने प्रमुखता से दिखाया था, जिसके बाद उत्तराखंड में इसको लेकर के बड़ा असर हुआ है। उत्तराखंड सरकार एक टीम बनाकर के जल्द ही ग्लेशियरों के पास भेजने वाली है। ग्लेशियर पिघलने से लगभग चार से पांच झीलें बनी हैं, उन झीलों का निरीक्षण किया जाएगा, जिसके बाद ये पता लगाया जा सकता है कि इन झीलों से आने वाले वक्त में कितना नुकसान हो सकता है या इनको इन झीलों को किस रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको लेकर के आपदा प्रबंधन के सचिव रंजीत सिन्हा ने बताया कि एक टीम जल्दी हम इन ग्लेशियरों के पास भेजने वाले हैं, क्योंकि खबरें सामने आ रही थी कि ग्लेशियर पिघल रहे हैं तेजी से। लगभग साल भर में 10 से 15 मीटर तक ये ग्लेशियर पिघल रहे हैं, जिससे इनके पिघलने से जो पानी निकलता है उससे कुछ झीलें बन गई हैं। उन झीलों के बनने से आने वाले समय में कुछ खतरा हो सकता है या नहीं हो सकता है। इसको लेकर के एक रिसर्च टीम वहां जाएगी और इन पूरी झीलों का निरीक्षण करेगी।
हम लोगों का स्टडी से ये भी पता चला है जो टेम्परेचर राइज का ग्रेडियंट है, जब आप हायर ऑल्टीट्यूड में जाते हैं तो अब उसका ग्रेडियंट ज़्यादा है compare to lower altitude, and इसके वजह से जो ग्लेशियर के ऊपर भी टेम्परेचर के प्रभाव पड़ रहा है, एंड टेम्परेचर जब प्रभाव पड़ता है उसके पिघलता है एंड ग्लेशियर पिघल भी रहा है। पर्टिकुलरली हम लोग जो गंगोत्री ग्लेशियर है वहाँ पर स्टडी किया है, 30, 40, 50 इयर्स का जो डेटा है उससे पता चलता है 15 टू 20 मीटर पर ईयर इतना रेट में ग्लेशियर पीछे तरफ चला जा रहा है। तो ये ग्लेशियर, इसको हम लोग रिट्रीट बोलता है, एंड ग्लेशियर मेल्टिंग भी हो रहा है, उस मेल्टिंग भी ये टेम्परेचर का इंक्रीज का वजह है। और इस तरह से अगर टेम्परेचर राइज होता रहेगा, ग्लेशियर मेल्ट होता रहेगा, ग्लेशियर रिट्रीट होता रहेगा, तो हम ग्लेशियर से और जो भी हमारा इतना नदी इस तरह से वहाँ से हिमालय से ओरिजिन होता है उसके ऊपर इम्पैक्ट हम लोग देख रहे हैं।
लेक है पिथौरागढ़ में जो कि रिस्की है, हाई रिस्क लेक कह सकते हैं, जो कि कभी आउट बस्ट करेगी तो दिक्कत हो सकती है डाउन स्ट्रीम में, तो उसकी भी, उसके लिए एक्सपेडिशन हम जुलाई में भेजेंगे। तो 2 जुलाई से लगभग यहाँ वसुधारा में जा रहे हैं और वहाँ के लिए पशु पिथौरागढ़ में 4 लेक हैं, उसके लिए जैसे ही आईटीबीपी की इन्फॉर्मेशन आएगी कि अब लेक मेल्ट कर गया है, अब स्टडी के लिए बिल्कुल रेडी है, तब हम प्लान कर लेंगे वहाँ भी जुलाई अगस्त में उसको भी भेजना। मिटिगेशन के लिए वहाँ अगर लेक में ज़्यादा पानी होता है, बस्ट करने की संभावना बनती है, उसके लिए हम उसको डिस्चार्ज के लिए पाइप्स वगैरह डालेंगे। तो हमारी टीम जाएगी तो सबको इवेल्युएट करेगी वहाँ, हाँ पंक्चर करेंगे, पाइप लगाएंगे उसमें, इवेल्युएट करेगी, बैथीमेट्री करेगी, यानी लेक का कितना साइज है, कितना गहरा है, पूरा स्टडी करेगी और उसके बाद उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन और मिटिगेशन की कार्रवाई होगी।
उत्तराखंड में ग्लोबल वार्मिंग का असर देखने को मिला था, जिसके बाद प्रदेश भर में ग्लेशियर जो मौजूद हैं उन ग्लेशियरों की संख्या धीरे धीरे घटती जा रही है। ग्लेशियर हर साल 10 से 20 मीटर तक गल रहे हैं। ये ग्लेशियर पिघलने से जो पानी निकलता है, उससे जो झीलें बन रही हैं, वो झीलें आने वाले वक्त में काफी खतरनाक साबित हो सकती हैं। इसको लेकर के उत्तराखंड सरकार ने एबीपी लाइव की खबर का संज्ञान लिया है। संज्ञान लेने के बाद एक टीम का गठन किया गया है जो अगले महीने दो तारीख को इन ग्लेशियरों का निरीक्षण करने जाएगी। निरीक्षण करने के बाद ये टीम अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। इसके बाद इन झीलों को लेकर के कोई निर्णय लिया जाएगा। आपको बता दें, वाडिया इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर डॉक्टर कालाचांद साईं ने बताया था कि जिस इस पूरे इलाके में जो ग्लेशियर हैं वो धीरे धीरे पिघल रहे हैं, मेल्ट हो रहे हैं। लगभग 15 से 20 मीटर हर साल ये ग्लेशियर पिघल करके लगातार खत्म हो रहे हैं। ऐसे में सरकार ने इस खबर का संज्ञान लेते हुए एक टीम गठित की और जल्द ही इन ग्लेशियरों को देखने ये टीम जाने वाली है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।